तो दोस्तों बिल्कुल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे आप पे देख सकते हैं, एक बार फिर से नर्सिंग की वैकेंसी दोस्तों यहाँ पे आ चुकी है। सबसे पहले देखिए आप लोग यहाँ पे इसके यहाँ पे पोस्ट देखें, डेजिग्नेशन में इसका पोस्ट का नाम यहाँ पे लिखा है Staff Nurse. तो दोस्तों Staff Nurse की पोस्ट ये रहने वाली है और ये क्रिटिकल केयर, ठीक है, तो क्रिटिकल केयर इसका दोस्तों यहाँ पे डिपार्टमेंट है। क्रिटिकल केयर यूनिट के तहत यहाँ पे Staff Nurse की वैकेंसी है। इसमें देखिए नंबर ऑफ पोस्ट कितने पद इसमें शामिल किए जा रहे हैं, दस पद इसमें आपके शामिल कर लिए गए। और बताना चाहता हूँ ये सभी दस पद ऑल इंडिया लेवल पर आएंगे, आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सभी क्वालिफिकेशन यहाँ पे अलाउ की गई, चाहे आप लोग यहाँ पे GNM डिप्लोमा वाले हो, चाहे आप लोग यहाँ पे Bsc Nursing वाले हो, चाहे आप लोग इसमें Msc Nursing वाले हो, आप सभी लोग यहाँ पे नर्सिंग के कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए अभी आप लोग जो है कैसे अप्लाई करना है तो अभी मैं आपको यहाँ पे जानकारी दे देता हूँ। इसके बाद देखिए नेक्स्ट यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है क्वालिफिकेशन की, फिर then salary की। और एक बार सैलरी देख लीजिए कितनी बेहतरीन सैलरी आपको इसमें यहाँ पे मिलेगी। तो क्वालिफिकेशन में देखिए सबसे पहले Bsc Nursing और Msc Nursing, तो Bsc Nursing हो या फिर Msc Nursing हो आप लोग इसमें अप्लाई करें। लेकिन बीएससी हो चाहे Msc Nursing हो, एक वर्ष का अनुभव आपको इसमें क्रिटिकल केयर यूनिट के अंतर्गत आपके पास अनुभव होना चाहिए। और या फिर आप लोग यहाँ पे GNM के डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स हो तो आपके पास क्रिटिकल केयर यूनिट का दो वर्ष का आपको इसमें यहाँ पे एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे चाहिए। अब देखिए सैलरी पैकेज, तो सैलरी पैकेज देखिए तीस हज़ार से चालीस हज़ार रुपये आपको ये पर मंथ बेसिस पे, सॉरी तीस हज़ार रुपये ये आप लोगों को यहाँ पे पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। और चार हज़ार रुपये का जो है अलग से क्रिटिकल केयर का अलाउंस भी आपको इसमें यहाँ पे दिया जाएगा। तो बहुत ही बढ़िया सैलरी पैकेज है, ये आप लोगों को पर मंथ बेसिस पे इसमें आपको यहाँ पे आ, दिया जाने वाला है। अब देखिए ये जो वैकेंसी है मैंने आपको देखिए शुरू में बताया नहीं, क्योंकि देखिए काफ़ी कैंडिडेट्स क्या करते हैं कि शुरू का जो अपडेट रहता है आ, मिस कर देते हैं, इन्फॉर्मेशन नहीं देखते हैं, ठीक है। तो मेन इन्फॉर्मेशन से मैंने यहाँ पे इस वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट किया और ज़्यादा आपका टाइम भी वेस्ट नहीं किया और सीधे से डायरेक्टली इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई। देखिए ये vacancy broadcast engineering consultants India limited BECIL इनके तरफ से वैकेंसी निकाली गई और ये एक मिनी रत्न कंपनी है भारत सरकार के अंतर्गत। यहाँ पे जो है सूचना प्रौद्योगिकी यहाँ पे जो विभाग है, ठीक है, इनके तहत यहाँ पे कार्य करती है और मिनी रत्न कंपनी है। और वैकेंसी का एडवर्टाइजमेंट बिल्कुल ऑफिशियल जानकारी है, अभी मैं आपको इसकी वेबसाइट पे दिखा दूंगा कहाँ से ये नोटिफिकेशन मैंने यहाँ पर डाउनलोड किया। और देखिए आप लोगों की जो ज्वाइनिंग है Chittaranjan national cancer institute CNCI Kolkata, यहाँ पे कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे आप लोगों को डिप्लॉय किया जाएगा, आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। और एक चीज़ आपको यहाँ पे और देखना है, ठीक है, ऑफलाइन मोड, ऑफलाइन मोड में आपको यहाँ पे आवेदन करना है। तो ऑफलाइन आपको अपना आवेदन करना है, एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपको पोस्ट के माध्यम से भेजना होगा। नीचे आप लोग यहाँ पे आएंगे, आपको एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट मिल जाएगा, ठीक है। इस फॉर्म को आप लोग यहाँ पे प्रिंट आउट निकाल लीजिए, इसको पूरा फिल करिए और देखिए इस फॉर्म के साथ आपको डॉक्यूमेंट्स भी अरेंज करने हैं। तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं, तो फर्स्ट नंबर के पॉइंट में आपको जानकारी दे दी गई, सेल्फ अटेस्ट करके, ठीक है, स्व प्रमाणित करके ये डॉक्यूमेंट्स जो है अपने आवेदन के साथ आपको भेज देना है। इसमें फ़ीस का पेमेंट भी आपको यहाँ पे करना है। तो general S C, sorry S C S T E W S और फिजिकली हैंडीकैप्ड को 295 और general O B C ex serviceman, ठीक है, और सभी महिलाओं को पाँच सौ नब्बे रुपये का ये फ़ीस का पेमेंट करना है। इसके लिए डिमांड ड्राफ्ट बनवाना होगा, किसके फेवर में बनवाना है तो ये जानकारी आपको इसमें दे दी गई है। तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म और जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं सेल्फ अटेस्ट करके और ये आपका डिमांड ड्राफ्ट, ये सभी जानकारी दोस्तों आपको देखिए कहाँ पे भेजनी है। तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए लिखा है the interested candidates must submit application along with copies of educational qualification and experience certificates in sealed envelope. तो एक सील्ड एनवलप यानी कि बंद लिफाफे में आप लोगों को भेजना है। स्पीड पोस्ट के माध्यम से एड्रेस आपको बता दिया गया, ठीक है। इस पते पर जो है आपका आवेदन जो है पहुंच जाना चाहिए और जो आपका लिफाफा होगा इस तरीके से लिखना होगा, एडवर्टाइजमेंट नंबर, पोस्ट का नाम, ठीक है, और जो भी चीज़ यहाँ पे लिखी है वो आपको यहाँ पे फॉलो करनी है, अन्यथा आपका जो फॉर्म है यहाँ पे रिजेक्ट यहाँ पे माना जाएगा। और इनकम्प्लीट फॉर्म आप लोग यहाँ पे फिलअप यहाँ आप लोग आप लोग यहाँ पे ना करें। कैंडिडेट्स जो अप्लाई करेंगे पोस्ट के लिए, आप लोगों को एक स्कैन करके कॉपी भी डॉक्यूमेंट्स की, ठीक है, अपने आवेदन की और डॉक्यूमेंट्स की, और जो भी आपका फ़ीस का पेमेंट है आपको इस ईमेल आईडी पर भी आपको यहाँ पे भेजनी है। और जो एड्रेस दिया है तो एड्रेस पे भी आप लोगों को भेजना है। तो दोनों माध्यम से ये आवेदन आपका किया जाएगा, ठीक है। और लास्ट डेट देख लीजिए, लास्ट डेट बता दी गई 15 अक्टूबर 2024। तो इस डेट तक आपका आवेदन जो है पहुंच जाना चाहिए। तो वैकेंसी का जो भी अपडेट था मैंने यहाँ पे कवर किया, और ऐसे ही आगे की वैकेंसीज़ की इन्फॉर्मेशन भी पाते जाएं। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वैकेंसीज़ की इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें। इसी तरीके से सभी वैकेंसीज़ के अपडेट आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.